गोंडा जिला में और यहाँ पर हम कुछ पीड़ित परिवार से बातचीत करेंगे और क्या नाम हुआ दादी?
मारिन नहा।
कौन मारा है? कहाँ घर है आपका? को, को बताइए भी।
कहानी यही है कि हमारे मा, माता जी जो है खड़ंजा पर एक ठो आम के पेड़ में भैंस बांध के ओकर इलाज करावत रही बीमार रही।
लगातार दलित पिछड़े आदिवासियों पर अत्याचार हो रहा है। इसी को लेकर कुछ पासी समाज के लोग आज जिलाधिकारी कार्यालय गोंडा पहुंचे, ज्ञापन दिया। तो आखिर आप लोग सड़क पर क्यों बांध देते हैं भैंस?
सड़क पंद्रह तारीख के फरवरी के बात हुआ आज तक कोई सुन।
हाँ। सभी साथियों को जय भीम। साथियों, आज मैं गोंडा जिला में हूं और यहां पर कुछ पीड़ित परिवार धरना स्थल पर बैठा हुआ है और मांग कर रहा है कि हमारी जो है न्याय हमको मिले और इसी को हम अ, सर्वे करने के लिए पहुंच चुके हैं गोंडा जिला में और यहां पर हम कुछ पीड़ित परिवार से बातचीत करेंगे और जानेंगे इनकी समस्या आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे और ये भी जानेंगे कि इनको न्याय मिलेगा या नहीं मिलेगा, आखिर किस कारणवश यहाँ पर ये धरना पर बैठे हुए हैं, इसकी जानकारी हमें चाहिए और इनसे बातचीत करते हैं। कई लोग हैं यहाँ पर और बातचीत करते हैं, देखते हैं आखिर क्या क्या मामला है इन लोगों का। तो क्या नाम हुआ दादी?
कोयला।
क्या हुआ है?
मारिन नहा।
कौन मारा है?
राम दुलारे उनका लड़का आधा मारिन नहा ईंटा बहाए बहाए मारिन नहा।
तो किस लिए मारा आपको, क्या हुआ था?
भैंस लान नहा बांधन नहा खड़ंजा पहा अपने नामे पेड़े में यहाँ वो घर से आए दौड़ के बस सब लपटियाई गए सुई लगा बुखार होत रहा भैंस के रे हाँ बस यही कत्ती रे।
अच्छा। अच्छा अच्छा। कहाँ घर है आपका?
चंदौरपुर।
अच्छा, एक एक मिनट आप जरा इधर आकर बातचीत कीजिए, इधर आइए। तो ये मामला दरअसल चंदौरपुर का है।
जी।
तो पूरा स्पष्ट कहानी थोड़ा हमको बताइए और दर्शकों को बताइए भी।
कहानी यही है कि हमारे मा, माता जी जो है खड़ंजा पर एक ठो आम के पेड़ में भैंस बांध के ओकर इलाज करावत रही बीमार रही।
अच्छा,
तो वही के लिए जो है वो लोग आए बापू रा, राम दुलारे और जो है उनके लड़का मयंक ये दो जने आए मारिन पीटिन अद्धा से मार दिन माता जी के हमरे मूड़ फूट गया।
थोड़ा इधर आ जाइए। अच्छा,
ओकरे बाद हम लोग जो है सौ नंबर डायल किन सौ नंबर आए डांट फटकार चले गए। फिर हम लोग थाने पर आए।
हाँ,
थाने पर आए के बाद में हम लोग उनका बारह बजे रात तक बैठाए रहे थाने पर कोनो सुनवाई नहीं भय।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
प्रहलाद कुमार
प्रहलाद, क्या पूरा नाम बताइए?
प्रहलाद कुमार
प्रहलाद कुमार। किसके द्वारा हाथापाई हुआ है, कौन लोग वो हैं?
वो राम दुलारे मिश्रा मयंक मिश्रा।
मयंक मिश्रा और राम दुलारे मिश्रा।
जी
तो प्रताड़ित कर रहे हैं आप लोगों को।
जी।
तो आपने सड़क पर बांधा रखा था भैंस?
खड़ंजा पर घर के खड़ंजा के किनारे।
अच्छा, घर के खड़ंजा के किनारे आपकी भैंस बंधी हुई थी।
हाँ। हाँ मतलब वहाँ सुई लगवाया जाता तुरंत फिर लगवाए के ओकरे बाद खोल ले जावा जात हम लोग।
तो अभी तक कोई सुनवाई हुई कि नहीं हुई है?
कोई कौन कोनो सुनवाई नहीं है।
हाँ, तो अपने नज़दीकी थाने में गए थे?
नज़दीकी थाने में ना रात बारह बजे तक बैठाए रहे थे कि भगाए दिए।
भगा दिया। तो आप देख सकते हैं किस तरह से इस बीजेपी की सरकार में आ, सुनवाई आ, किस समाज से आते हैं?
पासी समाज से।
पासवान समाज यानी अनुसूचित जात से आते हैं।
जी।
तो कैसे न्याय मिलेगा? एक तरफ तो रामविलास पासवान जी और अ, उनके पुत्र श्री चिराग पासवान जी बीजेपी के साथ तो हाथों से हाथ मिलाकर बातचीत करते हैं, कंधे से कंधा मिलाकर बातचीत करते हैं, लेकिन वहीं पर उनके समाज के कुछ लोगों के साथ उत्पीड़न लगातार बढ़ता जा रहा है और नज़दीकी थाने में या फिर कहीं पर भी इनकी सुनवाई नहीं हो रही है। मामला ये पंद्रह तारीख का है, पंद्रह फरवरी का, और अभी तक एफआईआर भी दर्ज नहीं हुआ है और एफआईआर की मांग को लेकर के ये लोग धरना स्थल पर आज बैठे हैं गोंडा में। तो क्या चाहते हैं आप?
एफ आई आर लिखा जाए, एफ I R लिखा जाए, उनका उनका पकड़ के अंदर करें।
एफआईआर लिखा जाए, उनको पकड़कर अंदर किया जाए। तो उम्मीद है आपको कि हो जाएगा ये?
बैठे हैं, देखो क्या होता है।
हाँ।
हम्म।
क्या लगता है कि योगी जी आपकी सुनवाई करेंगे?
कुछ नहीं सुनवाई करते हैं, इतना दिन से पंद्रह तारीख का घटना है, आज तक कुछ नहीं हुआ।
हम्म, लगातार दौड़ हो रही है, कोई सुनवाई नहीं हो रहा है।
थाने में जाते हम्म, तो लगातार दौड़ हो रही, कोई सुनवाई नहीं हो रहा है।
हम्म।
हम्म।
दादाजी आइए, थोड़ा इधर आ जाइए, उठ पड़िए, उठ पड़िए, इधर आइए। क्या नाम हुआ आपका?
मनीराम।
मनीराम, मनीराम पासवान।
हम्म। हाँ।
तो आखिर आप लोग सड़क पर क्यों बांध देते हैं भैंस?
सड़क पर साहब बांध नहीं देते हैं, दवा कराने के लिए बांधा रहा।
अच्छा अच्छा, वो भैंस बीमार थी, दवा कराने के लिए सड़क पर बांध दिया गया था।
हाँ हाँ, सड़क पर बांधा गया रहा।
हाँ, तो
तो मतलब वो मतलब कहे लगे पेड़ हमारे हो, लेकिन वो बताएं कि हमार हो, ये ये महा जो है ना बांधो, ये ये दवाई ना कराई देबे हम।
थोड़ा इधर आ जाइए। अच्छा,
कोई प्रकार से दवाई मतलब हम करावा वहाँ, लेकिन मार पीट इनका लोगन मारे पीटे लगे, हम मार दी नहीं।
हाँ, औरतों पर हाथापाई कर रखा, तो सुनवाई नहीं हुई अभी तक।
हाँ। कुछ अभी तक सुनवाई नहीं है, मतलब पंद्रह तारीख के फरवरी के बात हुआ, आज तक कोई सुनवाई नहीं।
हाँ,
रोज लगातार दौड़ा जाता, कोई तमाम दरखास्त तमाम यहाँ बाहर यहाँ योगी तक पहुँच गए, लेकिन कोई नहीं सुनवाई नहीं।
एक तरफ तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री जी कहते हैं दलितों को मत मारो मुझे मारो, और दूसरी तरफ उन्हीं के लोग किस तरह से दलित समाज पर अत्याचार लगातार करते रहे हैं। तो कहीं ना कहीं यह सरकार की अनदेखी भी है और इस पर सुनवाई होनी चाहिए। और मौके वारदात पर आज गोंडा में हैं, तो आज ये ज्ञापन आप लोग देने आए हैं।
हाँ साहब, यहाँ पे बैठे हैं।
ज्ञापन दे दिया? अच्छा, तो थोड़ा हमें वो दिखाइए, स्लिप लाइए, दिखाइए एक मिनट। देखते हैं क्या है इनका जो है एफआईआर में क्या है। मैं यहाँ पर एक इसका जो है कॉपी लगा दे रहा हूँ, आप लोग पढ़ लीजिएगा। सूचना बाबत धरना अनशन के संबंध में सेवा में श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय जनपद गोंडा, अनुसूचित जाति की महिला को विपक्षी गलत प्रार्थनी के कारण गांव में राम दुलारे पुत्र बालक राम। चलिए, सुनवाई तो होगी, संविधान आपके साथ है, भारत पूरा आपके साथ है और आप लोग प्रयास करते रहिए और आपको पूरा देश देख रहा है इसमें, सुनवाई आपकी अवश्य होगी।
तो दोस्तों, मैं गोंडा में लगातार आता रहता हूं और बहुजन समाज के साथ जो भी अत्याचार होता है, खासकर सर्व समाज के साथ जो अत्याचार होता है, उसे दिखाने की कोशिश करता हूं। मैं फिर यही कह रहा हूं कि संविधान का राज शायद इसमें बराबर से लागू नहीं है, नहीं तो दलित, अनुसूचित, O B C, S C, S T minority के साथ लगातार अत्याचार हो रहा है और उसे इंसाफ नहीं मिल रहा है। और योगी सरकार और केंद्र की मोदी सरकार लगातार कह रही है कि मैं, मेरा पूरा परिवार है, भारत का हर परिवार मेरा मोदी का परिवार है, तो कहीं ना कहीं ये गलत भी हो रहा है इनके साथ, इनको इंसाफ मिलना चाहिए। बस दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे एक और खबर एक नए राजनीतिक मुद्दे के साथ, सामाजिक मुद्दे के साथ। तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।